चलिए दोस्तों, आज मैं try कर रहा हूँ, आपके साथ में कुछ sentences share करने के लिए है ना, कुछ sentences हम लोग share करेंगे आपस में, यानि English बोलने के लिए try करेंगे, English बोलने के लिए try करेंगे ताकि आपका confidence build up हो सके, जो hesitation होता ना वो दूर हो सके, तो daily routine के माध्यम से कैसे हम अग में जो चलता है ना, अगर अब किसी से बात नहीं कर सके, तो क्या करेंगे, जो दिमाग में आएगा, वो हम लोग सोचेंगे, है ना, तो you have to practice to yourself, you have to talk to yourself, if you don't have any partner with you, then you don't have to hesitate, then you don't have to worry about anything, like, how should I manage to have a partner, how should I manage to speak English, although I don't have a partner, so you need not to worry about a partner, to have a partner, just talk to yourself, like me, चलो, sentences उचाते हैं, let's pick up some sentences, according to our own thought, हमारे खुद के अनुसार हम कुछ sentences बोलते हैं, चलिए ठीके, तो मालिजे कोई सुबा सुबा उठता है, मालिजे सुबा सुबा बिस्तर से हम लोग उठते हैं, अपने बैड से उठते हैं, तो हम कैसे बोले बोलेंगे, अब जो मैंने बोला इसकी English कैसे बोलेंगे, मालिजे सुबा सुबा, आप एक mind make-up कर रहे हैं, चलो यार कल सुबा मुझे English बोलना शुरू करना है, जैसे बिस्तर से उठते हूँगा, वो ऐसे मैं बोलूँगा, तो जो बोलना है जो आपके दिमाग में चल रह बोल सके, तो आप अंग्रजी बोलना शुरू करेंगे, ठीक है, तो चलिए मालिजी आप विस्तर सुट गए, ठीक है, तो मैं विस्तर से उठने वाला हूँ, अब आपके मन में आ रहा है, आप ऐसे सोचिए, ऐसे सोचिए कि मैं विस्तर से उठने वाला हूँ, तो मैं विस चार सेकेंड दस सेकेंड के लिए फिर आप उठने की कोशिश जब करेंगे तो वो सिचिवेशन है कि मैं विस्तर से उठने वाला हूं तो I am get up, I am to get up, I have to get up, now I have to get up from my bed, now I have to get up from my bed, अब मैं अपने विस्तर से उठने वाला हूं, या आप सोच रहे हैं कि अब मुझे अपन from my bed, और अगला मुझे अपनी मॉबाइल चेक करना है, लोग क्या करते हैं, जब विस्तर सुठते हैं तो पहली नजर मॉबाइल पर जाती है, या आदत पढ़ गई ना सेलफोन पर, तो मुझे अपनी मॉबाइल चेक करना है, तो now I have to see my mobile, मुझे अपनी मॉबाइल को see करन see का मतलब check करना, see माने मिलना और check करना, ठीक है, यह आपको ध्यान देना है, now I have to check my mobile, कोई दिकर नहीं, now I have to check my mobile, अब आपने बोला कि हाँ, मॉबाइल चार्ज हो गई है, तो now I found, and yes, my mobile has been charged, मैरी मॉबाइल चार्ज हो चुकी है, चार्ज हो गई है, उसके बाद अग्रा संटेस अगर होगा, लाओ स्टेटस चेक कर लेते हैं, स्टेटस चेक कर लेते हैं, मॉबाइल पर, किसका क्या मैसेज आया है, now let me check my status, आपको यह संटेस रट लेना है, ताक कि लाओ मैं यह कर दू, लाओ मैं ऐसा कर दू, तो let me, let me करके आपको बोलना हर जगा है, तो let me check my status, ठीक है, उसके बाद में अगर होगा, कि status में कुछ खास नहीं है, तो आप क्या बोलेगे, there is nothing special, there is nothing special on the status, ठीक है, यह बोलेगे, उसके बाद किसी का कोई message नहीं आया, कि किसी का कोई, चलिए, check करते है, किसी का कोई message नहीं आया, ठीक है, किसी का कोई message नहीं आया, तो क्या होगा, no message yet, not anybody's message yet, यह भी कर सकते है, no message yet, yeah there is no message, कोई message नहीं है, हो गया, आपको बहुत जादा घसीट करके नहीं बोलना है, छोटा सा short way में बोलकर निकल जाना है, ठीक एक गलास पानी पी लेता है, आप बिस्तर शूत रहे हैं, क्या सोचेंगे, चलो एक गलास पानी पी लेते हैं, तो आप मन में आया एक गलास पानी पी लेते हैं, तो I have to take a glass of water, है न, I have to take a glass of water now, क्योंकि यादर पढ़ जाती है, तो आप यह इसे बोलते हैं, I want a glass of water, यह जो पर लो आप मतलल pussy return ते तेट्चत Hz तेड़े की पानी है नहीं मतल्ब नहीं अब ग्लास में क्या होता ? साइड टेबल जो आपकी wall sign table होती है उस पर अप क्या करते हैं उस पर आप पानी रखते है इना रात में कभी प्यास लग जाता रात्मों कर पीने के लिए तो धरते रहे के पाणी नहीं नहीं है वो खको व को फको खको जेट दे मिघे मतलब नहीं है यह नहीं इस हम रहते द् Seite banana उसके आपने सोचा कि चलो विस्तर से उड़ जाता हूं। आपने सोचा कि चलो विस्तर से उड़ जाता हूं। तो क्या होगा? Now, I have to get up my, now I have to get up, बस इतने बोलना है, now I have to get up, या let's get up, चलो उड़ जाएं। हाला कि और कोई नहीं है आपके साथ में, आप वो सकते हैं, let's get up, नहीं बोलना है तो कोई बात नहीं है, अकर दो नोग होंगे, तीन नोग होंगे, तो let's get up चलो उड़ जाएं, नहीं मन में क्या होगा? Let me get up now, अब मुझे उठना चाहिए, या I should get up now, यह होगा, I should get up now. अगला उसके बाद में रहेगा आपका, फिर जो भी सोच सके आपके मिन में जो विचार आता है, अगला विचार आप कर सकते हैं, कि क्या time होगा, आपने सोचा कि कोई समय है, जरा घड़ी देखते है time क्या हुआ, तो क्या होगा, time क्या हुआ, what's the time, what's the time, या let me, let me see the time, let me check बता है, यह हो जाए, समय क्या हुआ, फिर एकला है, पांच बज गया, यार पांच बज गया, तो क्या होगा, it's five o'clock, it's five o'clock, five o'clock नहीं बोलना पूरा, कि it's five o'clock, आपको normally बोल देना है, अराम से, it's five o'clock, it's five o'clock, इतना बोलना, ठीक है, फिर इसके बाद में, चलो दे नहीं हुई है, क्या होबा, it's not late, या I am not late, थैंक गॉड, I am not late, फिर इसके बाद में, अब आप फिर दिमाग में, कोई दूसरा सिंडर सापके दिमाग में आता है, कि मेरा sleeper कहा है, मेरा चपल कहा है, आप नीचे जुपकर चपल देखते न, आपका चपल कहा है, तो where's my sleeper where's my sleeper, ठीक है, where's my sleeper, मेरा चपल कहा है, इसके बाद ये रहा sleeper, यानी ये रहा, आपको मिल गया आपका sleeper, तो क्या बोलेंगे, ये रहा मेरा sleeper, तो क्या होगा, here it is, here it is, here it is, ये रहा, इतने बोलना है, इसके बाद मेरा लिजे फिर अगला, लाव पहन लेता हूँ, लाव पहन लेता हूँ, let me wear it, let me wear it, इसको मेर पहन लेता हूँ, अंगडाई लेने का मन कर रहा आपका, अंगडाई लेने का मन कर रहा हूँ, क्या होगा, I want to, I want to stretch my body, I want to stretch my body, stretch, stretch मने क्या होता है, stretch करना किसी चीज को घसीतना, I want to stretch my body, ये हो गया, इसके बाद अंगडाई ले लूँ, I should stretch, I should stretch my body, हो गया, आज शरीर में दर्द है आपको पता लगा मैं सुबा सुरू उटना हूँ लेकिन मेरे शरीर में दर्द है तो क्या होगा I have some pain I have some pain in my body मेरे शरीर में थोड़ा दर्द है या I have body ache I have body ache ऐसा सोचेंगे और फिर आपने सोचा चलो अब फटा-फट फ्रेश हो लेता हूँ चलो फटा-फट फ्रेश हो लेता हूँ है ना now let me freshen up let me freshen up अब मैं थोड़ा सा फ्रेश हो लेता हूँ फिर इसके बाद अगला होगा, यहां कितना सुकून है, अब सुकून के लिए क्या होगा, यहां कितना सुकून है, यहां कितना सुकून है, तो क्या होगा, यहां कितना सुकून है, आप कहा चले गए मालू मैं, फ्रेश होने चले गए, बात रूम में चले गए, तो यहां कित इंदेनों पेट साफ नहीं होता है तो पेट साफ नहीं होता है उसको बोलते हैं उसको वह साफ नहीं होता है Sultan तो बड़ी दिक्कत है मैं क्या कह सकता हूं तो I have constipation, I feel constipation these days, I feel constipation these days, यानि इन दिनों पेट सापने उपा, फिर अगला आप आप वाश्रूम से बाहर आए, आप क्या ढूढेंगे, hand wash का है, hand wash कहा है, तो hand wash कहा है, तो sit is back, where is hand wash, where is hand wash, ये रहा hand wash, तो क्या होगा, here it is, फिर भई हो गया, और नहीं मिला, कहा गया यार, किदर गया, where to find it, where to find it, where to search for, कहा ढूणू, ये नीचे रहा, here it is down, ऐसा हो जाएगा, छोटा छोटा संटेस आपको बोलना है, अब थोला सा यूज करना है, मतलब थोड़ा सा, लाओ मैं थोड़ा सा यूज कर रहता हूँ, लाओ hand wash थोड़ा सा यूज कर रहता हूँ, तो let me have a little bit, let me have a little bit, let me apply some of it, ऐसा भी कर सकते, थोड़ा सा लाओ मैं अपलई कर लेता हूँ, फिर अगरा है आपका, काइदे से लगालू, मतलब hand wash को ठीक से लग वाश कर लो तो क्या होगा काई जित अगा मोई आए शुड अप्रय इट स्बस्दाए ç तरी अब टोटी चला देता हूं जो आप तोटी चला देता हूं पानी के लिए ऑक मिद्टेंड वास करapping लिए गृए शुड ए energies I should turn on the tap, I should turn on the tap now, now I should turn on the tap, अब मुझे टोटी चला जेना चला जोए, यह तो तो रहा है, पानी आ तो रहा है, पानी आ तो रहा है का होगा? Yes, the water is running, the water is running, पानी आ रहा है, चल रहा है, बस सना बोलना है, यह water is running through the pipe, यह water is running through the tap, tap से पानी आ रहा है, अब साबुन अच्छी क्वालिटी का नहीं है, आपके दिमाग में आगा साबुन जो है ना साबुन अच्छी क्वालिटी का नहीं है, तो क्या करेंगे? I think the dish is not of good quality, the dish is not of good quality, or I think the dish has not good quality, इसमें अच्छी quality नहीं है, फिर अगला आपके दिमागे कोई आ गया, कि इससे अच्छा तो पहले वाला साबून था, तो क्या बोलेंगे, the previous was better than it, पहले वाला इससे अच्छा तो कल से वही करूंगा, कल से वही उच्छ करूंगा पहले वाला, तो क्या होगा, कल से वही उच्छ करूंगा, I'll use the former, I shall use the former one, पहले वाला उच्छ करूंगा, I shall use the previous one, पहले वाला उच्छ करूंगा मैं, यह आपको करना है, बहुत जादा cutting sentence बनाने की difficult sentence बनाने की कोई जरूरत नहीं है, चलो हो गया हाथ साफ, चलो हो गया हाथ साफ, तो क्या हो जाएगा, Yes, I've done, मतलब हाथ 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 धो रहे है, न, Yes, I've done, Hाथ साफ हो गया, My hand is cleaned now, आप ऐसे को मैं है have he cleaned now, तो उसे को my hand is cleaned now जगा मोलेंगे, चलो हाथ साफ हो गया, I've done, आपने कोई मीकान कर लिया, खाना क्षा लिया, कुछ भी कर लिया, डांस कर लिया, I have done", इतने बोना मेरा हो गया, इतना हो गया, इस तरह से आपको बोलते जाना है, अब उसमें बहुत सारी बाते और भी आ जाती है, कि मैंने ये नहीं किया, मैंने वो नहीं किया, चुरो हाथ आपको ध्यान देना है कि इस तरह से आपको बोलना है तो एक ट्राइल्स हमेने का चाहिए थोड़ा देखते हैं कि किस तरह से बात कर सकते हैं डेली रूटीन में अपने आप से अपने मन में चीज़ें सोचिए खुद से टॉक कीज़ें टॉक टू यॉरसल दिस अउनली पॉइंट बाइविच युकाइं स्टिक इस फ्लॉएंट लिए तो अच्छी आपके लिए फायदे मंद रही होंगी उस्फूल रहा होगा मेरा ज पॉक टॉक बिलमाइब कर दो दियर बाइब कि झापके लाइब कि वघ्यू इस ौच्छी बाइब कि अच्छी को बाइब कि ने रहे टॉकी को बाइब के लिए अपने में को शे मॉक में प्रके